Hello everyone, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे SRM के counselling के बारे में। Phase 2 का counselling स्टार्ट हो चुका है और आपने Choice Filling भी कर लिया होगा। आज आपका रिजल्ट आएगा तो रिजल्ट में किस तरह से सीट अलॉटमेंट आप चेक कर सकते हो, क्या प्रोसीजर्स है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपकी ज़रूरत होगी, कितना फीस आपको पेड करना है, साथ में counselling Schedule के बारे में भी अपडेट आप सभी को देने वाला हूं। तो कंप्लीट डिटेल में इंफॉर्मेशन है, वीडियो को आप एंड तक देखना। इसके अलावा मैं आप सभी को बता दूं, आपने अगर फर्स्ट राउंड में counselling नहीं किया है तो आप सेकेंड और थर्ड राउंड में भी counselling कर सकते हो, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। Counselling डिटेल्स के बारे में बात करें तो SRM अपना Phase 2 का एग्जामिनेशन कंडक्ट करने बाद counselling प्रोसेस को भी स्टार्ट कर दी है। जो भी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं उन्होंने अपना Choice Filling भी कर लिया है और लास्ट डेट आपका Choice Filling का था फर्स्ट राउंड के लिए 8 जुलाई को, तो रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुकी है और आज आपका सीट अलॉटमेंट होगा। ये देख सकते हो आप counselling Schedule है, 6, 7 और 8 को आपका Choice Filling हुआ, आपने जो Choice Filling किया। उसके अलावा 9 को आपका सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा और 10 से लेकर 13 तक आप अपना सीट एक्सेप्टेंस फी और कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस कर सकते हो। राउंड 2 आपका स्टार्ट होगा 15 से 16, 15-16 को आप Choice Filling करोगे, 18 को आपको सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा और 19 से लेकर 22 तक आप अपना फीस पेमेंट करोगे और सीट अलॉटमेंट कंफर्म करोगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाओगे ऑनलाइन। राउंड थर्ड में आपका 24 से 25 आप Choice Filling करोगे, 27 को आपका सीट अलॉटमेंट होगा और 28 से 31 के बीच में फी पेमेंट कर सकते हो और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हो। तो आपका जुलाई के महीने में counselling कंप्लीट हो जाएगा और उम्मीद है कि अगस्त से क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएंगे। देखो, जो भी कैंडिडेट्स अपना Choice Filling करना चाहते हैं वो ऑलरेडी कर चुके हैं। इसके अलावा जो वैकेंट सीट रह जाएंगी उसके counselling थर्ड और सेकेंड और थर्ड राउंड में होंगे, तो उस सेकेंड और थर्ड राउंड में जो भी क्वालिफाई कैंडिडेट्स है वो एलिजिबल होंगे counselling के लिए। सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आप ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल पे चेक करोगे जो कि वेबसाइट पे होगा और वेबसाइट पे जरूर से विजिट करना। कल आपका रिजल्ट यानी कि आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आज आपका रिजल्ट आ चुका होगा। स्टूडेंट्स को ये जरूरी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ मैं आप सभी को कि आपका सीट तभी कंफर्म होगा जब आप पेमेंट, फीस पेमेंट कर दोगे। और फीस पेमेंट कितना करना है इसके बारे में आगे बताता हूँ। फीस पेमेंट करने से पहले आपको ऑनलाइन एडमिशन पोर्टल पे लॉगिन तो करना ही है, साथ में इंस्ट्रक्शन भी पढ़ लेना है। और आज इस वीडियो में मैं आपको डिटेल शेयर कर दूंगा, इससे भी आपको नॉलेज हो जाएगा। देखो, Choice Filling ओवर होने के बाद आपका सीट अलॉटमेंट होगा और सीट अलॉटमेंट उन बच्चों का होगा जिनका रैंक काफ़ी अच्छा होगा और 9 जुलाई को आपका रिजल्ट आएगा, यानी कि आज रिजल्ट आएगा। सीट एक्सेप्ट करने के लिए आपको एडमिशन फ़ी पे करना होगा जो कि 1,10,000 रुपये का होगा। आप इसे ऑनलाइन मोड में या फिर डीडी के मोड में जमा करवा सकते हो।
S R M J triple E phase two का जो counselling है वो आपका तीन राउंड में होगा। और मान लो कि कोई बच्चा का फर्स्ट राउंड के counselling में सीट अलॉटमेंट हो जाता है और वो किसी कारण से अपना सीट नहीं लेना चाहता है तो वो अपने सीट को अपग्रेड कर सकता है और उसको फ्लोट का ऑप्शन चूज करना होगा। मान लो कि आपको सीट अलॉटमेंट हुआ और आप नहीं लेना चाहते तो आप अपग्रेड कर सकते हो अपने सीट के लिए। जैसे अपग्रेड कर दोगे तो अपग्रेड करने के लिए आपको फ्लोट का ऑप्शन चूज करना पड़ेगा। इसके अलावा सेकेंड राउंड का counselling आपका पंद्रह और सोलह जुलाई को होगा और थर्ड राउंड का जो आपका counselling है वो आगे होगा। आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन है। और सेकेंड राउंड का जो सीट अलॉटमेंट है वो 18 जुलाई को रिलीज किया जाएगा। जो भी कैंडिडेट्स जिनको शॉर्ट लिस्ट किया गया उनके रिजल्ट के आधार पे वो एलिजिबल हैं counselling के लिए। तो एक बात और क्लियर कर दूं, कोई भी बच्चा अगर counselling में अभी पार्टिसिपेट नहीं कर पाया तो वो सेकेंड और थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकता है। तो ये आपका counselling Schedule है, तो इसको जरूर से चेक कर लेना आप। अब प्रोसीजर्स की बात करते हैं, SRMJEEE में counselling का क्या Procedure है। तो सबसे पहले जो भी कैंडिडेट्स है अपना रैंक लिस्ट चेक कर लिए होंगे। उसके अलावा सीट अलॉटमेंट के लिए लॉगिन पोर्टल पे आपको जाना है और चेक करना है कि आपको सीट प्रोवाइड हुआ कि नहीं। इसके अलावा जो भी क्वालिफाई कैंडिडेट्स है उन्होंने अपना कोर्स यानी कि आ, कौन सा ब्रांच चाहिए उनको और कौन सा कैंपस चाहिए वो ऑलरेडी सेलेक्ट कर चुके होंगे। इसके आधार पे अवेलेबिलिटी सीट के आधार पे और सीट अलॉटमेंट के आधार पे आपका सीट अलॉटमेंट किया जाएगा। सीट को कंफर्म करने के लिए आपको फीस देना है। फीस देने के बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी करवाना है। आप जैसे ही फीस पेड कर दोगे उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा लोगे तो आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। तो फीस पेमेंट करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए तो आपको सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है उस समय आपको S R M J triple E का रैंक कार्ड होना जरूरी है। इसके अलावा एस आर एम जो आपने एग्जामिनेशन दिया वो उसका एडमिट कार्ड या फिर हॉल टिकट, क्लास ट्वेल्थ के मार्कशीट या, या मार्कशीट आपके पास है तो दिखाओ, नहीं है तो आप अपना एडमिट कार्ड दिखा सकते हो अगर वो बोले अपलोड करने के लिए। इसके अलावा टेंथ का मार्कशीट जो कि as a proof of age, age proof के तौर पे, फोटो आइडेंटिटी प्रूफ जैसे कि आपका आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड, आप इसका ओरिजिनल और फोटो कॉपी दोनों रखना। साथ में cancel cheque leave with name of candidate, parent या फिर ग्रैंड पेरेंट प्रिंटेड, तो आपके पास एक कैंसिल चेक भी होना चाहिए जो कि आपका हो या आपके पिताजी का हो वो चलेगा। साथ में आपने जो फी पेमेंट किया है, एडमिशन फी पेमेंट किया है सीट कंफर्मेशन के लिए, ई पे फैसिलिटी के थ्रू या फिर डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू जब आप करोगे तो उसका रिसिप्ट भी आपके पास होना जरूरी है। तो इस बात का भी ध्यान रखना आप। तो ऑनलाइन अगर करते हो तो स्क्रीनशॉट लेके प्रिंट आउट ले लेना। Seat allotment result official website पे आएगा, तो सीट एक्सेप्टेंस के लिए आपको फी देना जरूरी है। तो मैं बार बार रिपीट करना, फी देना जरूरी है तभी आपको सीट कंफर्म किया जाएगा।
और जो भी कैंडिडेट्स को जिस भी यूनिवर्सिटी में अलग अलग जो कैंपस हैं इनके, उनके परफॉर्मेंस के बेसिस पे सीट अलॉट किया जाएगा। तो इसके लिए आपको सभी चीज़ें मालूम है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट पॉइंट, सीट अलॉटमेंट के लिए आपका एक अलॉटमेंट लेटर भी होगा और वो आप ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि एडमिशन पोर्टल से डाउनलोड कर पाओगे और सीट कंफर्म के लिए फ़ी पेमेंट करना है। अगर कोई बच्चा फ़ी पेमेंट नहीं करता है तो उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा और उसको एडमिशन के लिए दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा। साथ में आपके रैंक के बेसिस पे आपको सीट अवेलेबल है और सारे डॉक्यूमेंट भी वेरिफिकेशन करवा लेना अच्छी तरीके से और सारी चीज़ें चेक कर लेना। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट कर देना। So that's it for today's video. आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके ज्वाइन कर सकते हो वीडियोस के अपडेट के लिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर टेलीग्राम ऐप में सर्च करो at the rate Pallav Aasu films. Channel के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दो, इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। और मैं ऐड करना चाहूँगा, रैंकर्स आप सभी के लिए लेके आया है Test series. तो आप किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो, either banking examination, railway examination, SSC exam, defence, JEE mains, teaching exam, Delhi police या आईबी एग्जाम, किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप इनका Test series परचेस कर सकते हो। देखो JEE MAINS 2022 के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे बाय नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करोगे IIT JEE main test series open होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो JEE main and advance 2021 test series है और वैलिड रहेगा आपका 2022 तक, अंटिल फरवरी तक के लिए वैलिड होगा। लेकिन देखो इसका डेट भी बढ़ सकता है तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पे टेस्ट के लिए दो हज़ार रुपये बोला जाएगा पे करने के लिए, लेकिन आपको इतना पे मत करना है, नहीं करना है पे। सिंपली कोड यूज़ करो PAF और अप्लाई कर दो। जैसे ही आप अप्लाई कर दोगे आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में ये Test series परचेज होगा, मतलब पाँच सौ रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके अलावा आप गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो, डिफेंस या फिर एसएससी एग्जाम, तो सिंपली जैसे कि जूनियर इंजीनियर, एसएससी, सीजीएल, सीएचएसएल, तो सिंपली बाय नाउ पे क्लिक कर लेना। जैसे ही आप बाय नाउ पे क्लिक करोगे यहाँ पे दिखाएगा आपको नया वेब पेज। यहाँ पे देख सकते हो टू नाइनटी नाइन रुपीज़ में Test series परचेज करने के लिए कहा जाएगा, लेकिन इतना पे मत करना, सिंपली कोड यूज़ करो PF10 और अप्लाई कर दो। जैसे ही आप अप्लाई करोगे आपको फोर्टी नाइन रुपीज़ का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये जो दोनों Test series मैंने बताया, मतलब बहुत सारे Test series है, तो आप किसी भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो Test series जरूर से परचेस करो। इनका मोबाइल ऐप भी है रैंकर्स के नाम से, जिसका लिंक और कोड का डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, तो सिंपली मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। अब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के लिंक पे क्लिक करना। जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे क्रिएट अकाउंट, आपको अकाउंट खोलने के लिए कहा जाएगा। Name, mobile number, email ID और पासवर्ड डाल देना, क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना, आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। देन उसके बाद आप लॉगिन कर सकते हो ईमेल आईडी और पासवर्ड की मदद से। तो ये सिंपल सा स्टेप्स है। इसके अलावा इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी है और साथ में सपोर्ट भी है, ईमेल सपोर्ट भी है, तो आप यहाँ पे भी चेक कर सकते हो। एक बार जरूर से चेक कर लेना है आपको, उम्मीद है आपको यहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। So that's it, thank you for watching, thank you.